Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आपका स्वागत है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करने वाले हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट विंडोज के बारे में कि किसी भी विंडोज को हम यहाँ पर इंपोर्ट कैसे करते हैं, एक्सपोर्ट कैसे करते हैं। देखिए बेसिकली बात की जाए आप यहाँ पर कि आपने कोई एक SCADA डिजाइन किया है, उसके अंदर आपने एक विंडो डिजाइन की है और उस विंडो से रिलेटेड आपने कुछ प्रोग्राम यहाँ पर डिजाइन किया है। क्लियर। अब आप यहाँ पर कोई एक वैसा का वैसा कोई दूसरा यहाँ पर SCADA डिजाइन कर रहे हैं, लेकिन उसके कुछ कंपोनेंट जो हैं और उसकी कुछ स्क्रिप्ट जो है वो किसी और में भी यूज हो रही है। क्लियर। तो आप क्या करें, उसके लिए अलग से विंडो नहीं बनाना चाहते तो आप क्या कर सकते हैं, आपके जो बनाई हुई पहले जो फाइल है, यस, आपने जो भी पहले जो आपका SCADA डिजाइन किया है यहाँ पर, उसकी जो विंडो है वो आप क्या करना चाहते हैं, इंपोर्ट करके किसी और के अंदर लेके जाना चाहते हैं। यस, तो वो आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। क्लियर। यहाँ पर आपके पास जो एक विंडो है वो दूसरे आपके पास यहाँ पर पर्टिकुलर आपके पास दूसरे विंडोज के अंदर आप यूज कर सकते हैं, उसका यहाँ पर वर्किंग पूरा का पूरा ट्रांसफर कर सकते हैं। क्लियर। अब देखिए कैसे कर सकते हैं, किस तरह से काम होता है, ये सारी चीजें आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करें। तो मैं चलता हूँ SCADA के अंदर। तो SCADA के अंदर आ चुके हैं। SCADA के अंदर मैं बात करूँ, यहाँ पर देखिए आपके पास एक विंडो बनी हुई है। जैसे विंडो सेक्शन में जाऊँ तो यहाँ पर जीए के नाम से एक विंडो बनी हुई है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक और विंडो बना रहा हूँ यहाँ पर, जस्ट लाइक यहाँ पर बनाता हूँ पी वन नाम से एक और विंडो बना लेते हैं यहाँ पर। देन मैंने यहाँ पर सेव कर दिया और पी वन विंडो के अंदर मैंने क्या किया है, यहाँ पर एक बॉक्स बना दिया सिंपल सा। देन मैं बात करूँ यहाँ पर तो हमने क्या किया, दो विंडो बना दिए। अब इन दोनों विंडो के ऊपर जो भी आपके पास काम हो रहा है, जस्ट लाइक मैंने यहाँ पर क्या कर रखा है, एक स्विच और यहाँ पर पैनल बना रखा है। इसके अंदर मैं बात करूँ तो आपके पास यहाँ पर इस वाले विंडोज के बाद बात करें तो आपका जो बॉक्स है, इस बॉक्स से बॉक्स से रिलेटेड मैंने यहाँ पे कोई वर्क दे रखा है। जैसे मैं यहाँ पे स्लाइडर का यूज कर लेता हूँ और स्लाइडर का यूज करके इसको रनिंग भी दे सकते हैं आप यहाँ पर चाहें तो। आपने यहाँ पे कुछ वर्क कर रखा है, जस्ट लाइक यहाँ पर इसका फीलिंग दे देते हैं, फीलिंग आपके पास यहाँ पर हॉरिजॉन्टली दे दीजिए, कुछ भी दे दीजिए। और यहाँ पर मैं फिल नाम का एक टैग बना देता हूँ। क्लियर। देन मैंने ओके किया, देन मैंने ओके किया। क्लियर। इस तरह से मैंने बना दिया और इसका भी टैग नेम सेम कर देते हैं और यहाँ पे बना देते हैं फिल। क्लियर। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, एक यहाँ पर फिलिंग वाला बना दिया और इसका यूज कर लिया। अब मैं चाहता हूँ मेरा कोई एक दूसरा SCADA मुझे डिजाइन करना है और उस SCADA के अंदर मुझे सेम विंडो दोनों की दोनों यूज करनी है एज इट इज. तो इस विंडो को क्या कर सकता हूँ मैं, यहाँ पे क्या करता हूँ, एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। कैसे कर सकता हूँ जरा देखिए, यहाँ पर देखिए फाइल एक्शन में जाएंगे। फाइल ऑप्शन में जाने के बाद देखिए आपके पास लिखा है एक्सपोर्ट विंडो। आप इस विंडो को क्या कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैं एक्सपोर्ट विंडो के ऊपर करूंगा तो ये मुझे बोल रहा है सबसे पहले आप क्या करें, अपने जितने भी विंडो हैं उनको क्लोज करें और सेव करें। तो पहले मैं इन दोनों विंडो को क्या करता हूँ, सेव कर देता हूँ ताकि इन फ्यूचर मेरा जो काम है वो यहाँ पर हो सके। तो मैं देखिए कंट्रोल एस करके मैं यहाँ पे सारे के सारे विंडोज को कर रहा हूँ, सेव कर रहा हूँ। क्लियर। इस विंडो के ऊपर जा रहा हूँ और इसको भी क्या कर रहा हूँ, सेव कर देता हूँ, क्योंकि इन फ्यूचर में यदि मुझे काम हो तो मैं इनको कर सकता हूँ। उसके बाद बोला जा रहा है क्लोज करते हैं, तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, क्लोज कर देता हूँ। देखिए मैंने इस विंडो को क्लोज किया, देन मैं इस विंडो को कर रहा हूँ, क्लोज कर रहा हूँ। क्लियर। क्लोज करने के बाद देखिए यहाँ पे जो रेड ऑप्शन है वो यहाँ पर रिमूव हो जाता है। उसके बाद देखिए फाइल सेक्शन में जाना है, एक्सपोर्ट विंडो के ऊपर क्लिक करना है। अब ये विंडो कहाँ पे एक्सपोर्ट करना है और फोल्डर का नाम क्या रखना है वो आप यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे चलता हूँ और डेस्कटॉप के ऊपर चल के एक काम करते हैं, डेस्कटॉप के ऊपर चल के एंड यहाँ पे फोल्डर का नाम दे देते हैं, जस्ट लाइक मैं डेस्कटॉप के ऊपर ना जाके आ, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आपकी जो जी ड्राइव्स हैं, जी ड्राइव में जाके मेरे SCADA के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर मैं जाके यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, आपके जो यहाँ पर सेव कर देता हूँ। क्लियर, मैंने SCADA के ऊपर रखा, देन मैंने ओके किया। क्लियर, उसके बाद मेरे से पूछा जा रहा है आपके पास यहाँ पर जो भी विंडो है आपको यहाँ पर सेव करना चाहते हैं वो सेव कर दीजिए। यस, जो भी आपको विंडो एक्सपोर्ट करनी है वो सारी दे सकते हैं आप यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर दोनों एक्सपोर्ट करने के लिए दे दी यहाँ पर, देन मैंने ओके किया। तो इस तरह से मेरी जो विंडो है वो क्या हो चुकी है, एक्सपोर्ट हो चुकी है। क्लियर, तो मैंने क्या किया यहाँ पर सी ड्राइव में उसको सेव कर रखा है। तो मैं चलता हूँ सी ड्राइव के अंदर। सी ड्राइव के अंदर हमने SCADA के अंदर चले, SCADA के अंदर हमने क्या कर रखा है, उसको सेव कर रखा है। जस्ट लाइक देखिए आपके पास window one, window two, and then बात करूँ विंडो वन और विंडो टू के नाम से यहाँ पर हो चुकी है, यहाँ पर सेव हो चुकी है आपकी जो फाइल है वो यहाँ पर दिख रही है आपको। क्लियर, अब चलते हैं वापस SCADA के अंदर। तो SCADA के अंदर आ चुके हैं। अब ये वाली जो आपके पास यहाँ पर वर्किंग स्पेस है, मैं इसको कर रहा हूँ क्लोज कर रहा हूँ। क्लियर, ताकि मैं किसी दूसरे Windows के अंदर मैं क्या कर सकूँ, इसका यूज कर सकूँ। तो मैंने क्या किया यहाँ पर इसको क्लोज कर देता हूँ, सिंपल सा है, मैंने क्लोज किया। उसके बाद देखिए मैं नया आपके पास जो SCADA है वो बना देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इंटरेस्ट में ओपन क्लिक करते हैं। क्लियर, तो मैं आपके पास क्या कर रहा हूँ, एक नया जो SCADA है वो यहाँ पर डिजाइन कर रहा हूँ। क्लियर, और देन मैं बात करूँ यहाँ पर एक नया एप्लीकेशन ब्राउजर बनाया है मैंने यहाँ पर और इसको ब्राउजिंग कर दिया है। जस्ट लाइक मैं बात करूँ, मैंने इसको ब्राउजिंग कहाँ पे किया है, जी ड्राइव के अंदर जाके मैंने SCADA के अंदर जाके एंड लॉगिन के अंदर जाके मैंने यहाँ पे क्या किया, आपके पास एक नया SCADA डिज़ाइन कर दिया। एक काम करते हैं, SCADA के अंदर जाके मैंने ओके कर दिया। क्लियर, देन मैं करता हूँ नेक्स्ट एंड जो मेरा एप्लीकेशन का नाम है मैं कुछ भी रख लेता हूँ, जस्ट लाइक WsCube मैंने यहाँ पे नाम रख दिया है। देन नेक्स्ट किया यहाँ पर और यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे मैंने रख दिया फिर से WsCube मैंने यहाँ पे नाम रख दिया। देन मैंने क्या किया यहाँ पर फिनिश कर दिया। क्लियर, देन मैं इसको फिर से ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर मेरे पास आपके जो Windows है वो यहाँ पर खुलेगा एंड विंडो खुल चुका है। तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, यहाँ पर विंडो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, आपके जो पुराने विंडो है उनको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक नया बना दिया WsCube के नाम से फाइल आपकी। फिर उसके बाद क्या करें, यहाँ पर बात करें तो आप यहाँ पे कर रहे हैं इंपोर्ट कर रहे हैं। पहले आपने क्या किया, एक्सपोर्ट किया था आपने दूसरी फाइल से, अब आप क्या कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पर। तो मैं क्या करूँगा, इंपोर्ट ऑप्शन में जाऊंगा। इंपोर्ट ऑप्शन में जाने के बाद देखिए आपके पास जो जी ड्राइव थी उसके अंदर मैंने SCADA के अंदर डिजाइन किया था और यहाँ पे न्यू फोल्डर के अंदर रख रखा था यहाँ पर। देन मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ओके। उसके बाद मैं बात करूँ यहाँ पर आपको करना है सेलेक्ट विंडो, कौन कौन सी विंडो को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जैसे लाइक मैंने जी ए और आपके पास पी वन के नाम की विंडो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। जो भी आपको विंडो एक्सपोर्ट करनी वो ले लिया आपने यहाँ पर और विंडो को सेलेक्ट कर लिया। इससे रिलेटेड आपके पास देखिए यहाँ पर डेटा चेंजिंग स्क्रिप्ट, यदि आप स्क्रिप्ट लिखते हैं, की स्क्रिप्ट लिखते हैं, कंडीशन स्क्रिप्ट लिखते हैं, वो सारी स्क्रिप्ट भी आपको सेलेक्ट करनी है यदि आपने स्क्रिप्ट लिखी है तो। यदि आपने स्क्रिप्ट नहीं लिखी है, यहाँ पर मैंने कोई भी स्क्रिप्ट पहले नहीं लिखी थी, तो यहाँ पर अभी स्क्रिप्ट नहीं है, तो आप स्क्रिप्ट है तो आप स्क्रिप्ट ले सकते हैं। फिर सिंपल से आप क्या करें, इंपोर्ट कर दें। इंपोर्ट करने के बाद देखिए आपके पास विंडोज के अंदर क्या हो गया, दोनों विंडो आ चुके हैं। एक जीए के नाम से है, दूसरा क्या है आपके पास पी वन के नाम से। जैसे जी वन को ओपन करेंगे, जी वन का सारा वर्किंग आपको दिख जाएगा। पी वन को ओपन करेंगे तो पी वन का सारा क्या मिल जाएगा आपको, यहाँ पर वर्किंग मिल जाएगा। इस तरह से क्या कर सकते हैं, आपका एक प्रोजेक्ट से दूसरे प्रोजेक्ट के अंदर आपकी जो विंडो है उसे ट्रांसफर कर सकते हैं। यदि आपकी विंडो कहीं पे यूज हो रही है, रिपीट चीज यूज हो रही है, तो आप इसका क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप यहाँ पर विंडो को यूज कर रहे हैं एक दूसरे के ट्रांसफर करने के लिए। क्लियर, आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा यहाँ पर। तो अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.